तो चलिए दोस्तों, एक और कंपेयर वीडियो मैं आपके लिए यहाँ पर लेके आ गया हूँ, जहाँ पर आज हम कंपेयर करने वाले हैं दो फाइव जी स्मार्टफोन्स के बारे में। बीस हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट पे आपको दो फ़ोन यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। oneplus nord, इसका एक पच्चीस हज़ार वाला वेरिएंट आने वाला था, लेकिन अमेजोन पर दिखता नहीं है कब आएगा कब नहीं आएगा, या फिर मुझे तो लगता आएगा ही नहीं है, इसलिए यहाँ पर अट्ठाईस हज़ार रुपये की स्टार्टिंग प्राइस के साथ oneplus nord मिल जाता है। ऑफर वगैरह आते हैं वो अलग बात है। और अभी भी हाल फिलहाल में लॉन्च हुआ Moto G five G smartphone इक्कीस हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट पे लॉन्च किया गया था। तो ये भी अपने स्पेसिफिकेशन के साथ प्राइस जो है ना अच्छे से मैच करता है। और आपको फाइनली इन फ़ोन्स में से कौन सा परचेज करना चाहिए, या फिर आप मुझे पूछेंगे कि मैं इनमें से किसके साथ जाऊंगा, तो वो भी बताऊंगा इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है चंद्रशेखर राजपूत, आप देख रहे हैं latest guruji. दोस्तों वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सबसे पहले डिस्प्ले एंड डिजाइन की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर oneplus nord जो है ना, oneplus Nord six point six four inch की फुल एच डी प्लस display के साथ आता है, जहां पर आपको फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बैक पैनल जो है ना वो उस पर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास मिल जाता है, यानी कि ग्लासी फिनिश देखने को मिल जाता है oneplus nord में। इसके अलावा आपको पंच होल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर जो है ना फोर जीरो नाइन की पी पी आई के साथ यहाँ पर आपको पिक्सल्स मिल जाते हैं और नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको इस फ़ोन के साथ देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अब मैं आपको बता दूं कि Moto G five G में जो है ना सिक्स पॉइंट सेवन इंच का फुल एच डी प्लस display देखने को मिलता है I P S वाला, लेकिन दोनों ही फ़ोन्स में आपको एच डी आर टेन का सपोर्ट मिल जाता है। तो इसके अलावा यहाँ पर सिक्सटी हर्ट्ज का नॉर्मल वाला डिस्प्ले रिफ्रेश रेट जो है ना वो आपको Moto G five G में देखने को मिल जाता है। इसके अलावा गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन यहाँ पर ठीक से पता चला नहीं है और I P fifty two rating मिल जाती है, जहाँ पर स्प्लैश प्रूफ डिजाइन जो है ना दोनों ही फ़ोन्स में दिया गया है। हालांकि oneplus nord में I P rating क्या है वो कुछ पता नहीं चल पाया है, लेकिन Moto G five G में जो है ना आपको स्प्लैश प्रूफ डिजाइन मिल जाता है, बारिश वगैरह थोड़े में आप यूज कर सकते हैं। तो ऐसे में देखा जाए तो डिस्प्ले एंड डिजाइन के मामले में कौन आगे निकल जाता है, तो मैं आपको बता दूं oneplus nord में आपको डिजाइन जो है ना अच्छा देखने को मिल जाता है, स्टाइलिश फोन है, लुक अच्छा है, डिस्प्ले आपको सुपर एमोलेड देखने को मिल जाती है। तो डिस्प्ले एंड डिजाइन वाले डिपार्टमेंट में oneplus nord आगे देखने को चला जाता है। अब बात करते हैं यहाँ पर प्रोसेसर की। तो oneplus nord में seven sixty five G chipset जो है ना वो यूज किया गया है, जो अपने आप में एक बेहतरीन चिपसेट है गेमिंग के लिए। इसके अलावा यहाँ पर ये चिपसेट सेवन नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी के साथ आता है। और इधर जो है ना Moto G five G में आपको Qualcomm Snapdragon seven fifty five seven fifty G chipset जो है ना वो देखने को मिल जाता है, जो कुछ दिन पहले ही Qualcomm ने लॉन्च किया था। और सेवन सिक्सटी फाइव जी से थोड़ा ये मतलब डाउन क्लॉक वर्जन मान सकते हैं, कुछ कम स्पीड के साथ आता है, लेकिन इंप्रूवमेंट्स इसमें भी अच्छे मिल जाते हैं और दिक्कत आपको कहीं भी नहीं होगी। गेमिंग इसमें भी आपको अच्छी देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा ग्राफिक्स यानी कि एड्रेनो सिक्स नाइनटीन जो है ना छः सौ उन्नीस वाला जी पी यू यूज किया गया है।
तो थोड़ा बहुत मतलब गेमिंग करते समय माइनर सा फ्रेम ड्रॉप्स वगैरह मिल सकते हैं आ, मतलब मोटो जी फाइव जी में, क्योंकि चिपसेट जो है ना थोड़ा सा मतलब हल्का सा अंतर है, तो डाउनग्रेडेड चिपसेट है सेवन सिक्सटी फाइव के मुकाबले। लेकिन ओवरऑल आपको परफॉर्मेंस कोई अंतर ज़्यादा देखने को मिलेगा नहीं, मतलब इग्नोरेबल अंतर देखने को मिल जाएगा यहाँ पर। तो इस मामले में भी आपको जो है ना oneplus nord जो है ना प्रोसेसर के मामले में भी आगे जाता दिख रहा है यहाँ पर। अब बात करते हैं यहाँ पर एट जी बी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाता है सत्ताईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे यानी कि अट्ठाईस हज़ार रुपये वाले वेरिएंट में, जहाँ पर one twenty eight G B का स्टोरेज देखने को मिल जाता है। लेकिन नोट करने वाली बात यह है कि oneplus nord में आपको कोई भी एक्सपेंडेबल स्टोरेज देखने को नहीं मिलता है। जितना स्टोरेज आपने परचेज किया है उतने से ही काम चलाना पड़ेगा, जो है ना अलग से आप मेमोरी कार्ड वगैरह कुछ भी यूज नहीं कर पाएंगे। और मोटो जी फाइव जी में आपको सिक्स जी बी का रैम मिल जाता है, one twenty eight G B का इंटरनल स्टोरेज मिल जाता है, जहां पर आप वन टेराबाइट तक एक्सपेंड कर सकते हैं। ये थोड़ा अच्छी चीज़ है। तो मुझे लगता है कि स्टोरेज के मामले में मैं यहाँ पर मोटो जी फाइव जी के साथ जाऊंगा, क्योंकि एक्सपेंडेबल स्टोरेज हमारा हक है और हमको ये मिलना चाहिए। अब बात करते हैं यहाँ पर कैमरा डिपार्टमेंट की, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट है। तो यहाँ पर oneplus nord में अड़तालीस मेगापिक्सल का मेन कैमरा देखने को मिल जाता है one point seven five aperture के साथ में, जहाँ पर आपको सोनी फाइव एटी टू सेंसर जो है ना सोनी का देखने को मिल जाता है। इसके अलावा एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड मिल जाता है, दो मेगापिक्सल का डेप्थ और टू मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर देखने को मिल जाता है। क्वाड रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है oneplus nord में। और यहाँ पर मोटो जी फाइव जी की बात की जाए तो ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जहां पर अड़तालीस मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलता है देखने को, जहां पर one point seven F one point seven aperture के साथ आता है। लेकिन कौन सा सेंसर यूज किया गया ये कुछ पता नहीं चल पाया है। एट मेगापिक्सल का यहाँ पर अल्ट्रा वाइड सेंसर देखने को मिल जाता है, टू मेगापिक्सल का आपको यहाँ पर मैक्रो सेंसर देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर कैमरा डिपार्टमेंट के मामले में आगे निकल जाता है oneplus nord, क्योंकि फ्रंट कैमरे पर नजर डालें थर्टी टू मेगापिक्सल का आपको oneplus nord में सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है और सोलह मेगापिक्सल का मोटो जी फाइव जी में आपको सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। तो कैमरा डिपार्टमेंट में oneplus nord आगे निकल जाता है। अब बात करते हैं बैटरी एंड चार्जिंग की। देखिए बैटरी एंड चार्जिंग में सबसे पहले मैं आपको बता दूं चार हज़ार एक सौ पंद्रह एम एच की बैटरी जो है ना oneplus nord में देखने को मिल जाती है, जबकि पाँच हज़ार एम एच की बैटरी जो है ना वो मिल जाती है आपको मोटो जी फाइव जी में। इसके अलावा आप बात करें फास्ट चार्जिंग की, तो तीस वाट की फास्ट चार्जिंग जो है ना आपको oneplus nord में देखने को मिल जाती है, जबकि बीस वाट बीस वाट की फास्ट चार्जिंग जो है ना वो मिल जाती है मोटो जी फाइव जी में। तो अब यहाँ पर मेन डिफरेंस देखने वाली बात यह है कि बैटरी एम ए एच पर भी हमको जाना होगा, क्योंकि चार हज़ार एक सौ पंद्रह एम ए एच बैटरी मिलती है, जबकि यहाँ पर पाँच हज़ार एम ए एच की बैटरी मिलती है। लेकिन फास्ट चार्जिंग के मामले में यहाँ पर oneplus nord आगे निकल जाता है, जहाँ पर आपको बैटरी जो है ना थोड़ी fastly charge oneplus Nord में जल्दी चार्ज करके दे देगा। ये थोड़ा ध्यान देने वाली बात है।
तो ये कुछ डिपार्टमेंट थे जहां पर मैंने आपको मेन मेन डिफरेंस बता दिया है। इसके अलावा यहां पर यू एस बी टाइप सी दोनों पोर्ट में देखने को मिल जाता है, यू एस बी ओ टी जी मिल जाता है, एफ एम रेडियो आपको मोटो जी फाइव जी में केवल मिलता है, यहाँ पर आपको एफ एम रेडियो भी देखने को नहीं मिलता है oneplus nord में। एक और ख़ास बात आपको बता दूं, यहाँ पर three point five M M audio jack OnePlus Nord में देखने को नहीं मिलता है। मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ, अगर आप लीड हेडफोन कुछ भी लगाते हैं तो आपको वायरलेस यानी कि ब्लूटूथ वाला चाहिए। जो घुसेड़ने वाला हेडफोन है ना वो आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा। तो ये चीज़ें कुछ खटकती हैं, लेकिन oneplus Nord phone मुझे अच्छा लगा था। लेकिन यही कुछ चीज़ें हैं जहाँ पर एक्सपेंडेबल स्टोरेज नहीं है, एफ एम रेडियो नहीं है, three point five M M audio jack नहीं है, और three point five M M audio jack आपको मोटो जी फाइव जी में मिल जाता है। तो ये चीज़ जो है ना नोटिस करने वाली बात है। तो फिर यहाँ पर किस फ़ोन के साथ जाना चाहिए? देखिए डिस्प्ले एंड डिज़ाइन के मामले में भी मोटो जी थोड़ा सा आगे निकल जा वो सॉरी oneplus nord आगे निकल जाता है। प्रोसेसर के मामले में भी oneplus nord थोड़ा आगे निकल जाता है। कैमरा डिपार्टमेंट के मामले में भी oneplus nord थोड़ा आगे निकल जाता है। और बैटरी यानी कि बैकअप की बात करें तो छह हज़ार एम एच की बैटरी मोटो जी फाइव जी में मिल जाएगी, जो मतलब आपको oneplus nord से थोड़ा अच्छा बैकअप दे देगी। यहाँ पर ये चीज़ है। तो किस फ़ोन के साथ जाना चाहिए? तो ऐसे में मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर लगभग सात हज़ार रुपये का अंतर है। एक है इक्कीस हज़ार का, एक है अट्ठाईस हज़ार का। सात हज़ार का मतलब एक बड़ा डिफरेंस है दोनों ही फ़ोन्स में। और हालांकि इतना डिफरेंस परफॉर्मेंस वगैरह, कैमरा वगैरह या फिर डिस्प्ले डिज़ाइन में नहीं है। और सबसे बड़ी बात यह भी है कि मोटो जी फाइव जी में आपको स्टॉक एंड्रॉयड का एक्सपीरियंस मिल जाता है, जहां पर आपको ब्लोटवेयर्स, फालतू के स्पैमी ऐप्स, एडवर्टाइज वगैरह ये चीज़ नहीं देखने को मिलेगा। क्लीन इंटरफेस देखने को मिल जाएगा दोनों मतलब मोटो जी फाइव जी में। तो अगर आप मुझे पूछोगे कि आप इन दोनों ही फ़ोन्स में से किसके साथ जाओगे, तो देखिए मैं जाऊंगा मोटो जी फाइव जी के साथ में, क्योंकि कुछ चीज़ें कम करके दी गई हैं, लेकिन इतना भी अंतर नहीं है, इनको इग्नोर किया जा सकता है। सात हज़ार रुपये कम प्राइस में भी दे रहा है। इसके अलावा हमको three point five M M audio jack तो मिल जा रहा है कम से कम। अगर हमारा ब्लूटूथ डिवाइस ख़राब होता है तो उसको यूज़ तो कर सकते हैं। One twenty eight G B का स्टोरेज मिल जाता है मोटो जी फाइव जी में, लेकिन आप उसको एक्सपेंड नहीं कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पर वन टेराबाइट तक एक्सपेंड कर सकते हैं, मेमोरी कार्ड डाल सकते हैं यहाँ पर। तो ये चीज़ हमको मिल जाती है, एफ एम रेडियो मिल जाता है। ऐसा नहीं है कि हर मामले में मोटो जी फाइव जी पीछे रह जाता है, कई मामलों में आगे भी निकल जाता है और कीमत भी हमसे इक्कीस हज़ार रुपये ले रहा है। तो मैं जो है ना सीधा सीधा मोटो जी फाइव जी के साथ जाऊंगा और आपको भी रिकमेंड करूंगा, आप भी मोटो जी फाइव जी के साथ जाइए।